नमस्ते दोस्तों, मैं मोरे वर्षा आपके अपने YouTube चैनल पर स्वागत करती हूँ। जैसा कि आप बहुत दिनों से प्रतीक्षा कर रहे हैं, आज हम यशपाल द्वारा लिखित झूठा सच इस उपन्यास पर बात करने वाले हैं। वैसे आप YouTube करेंगे या गूगल करेंगे तो झूठा सच इस उपन्यास के बारे समग्र रूप से जानकारी कहीं भी हासिल नहीं होती। वैसे ये उपन्यास ही काफ़ी बड़ा है, जब हम उपन्यास को पढ़ते हैं तो काफ़ी समय हमारा ये उपन्यास लेता है। वैसे इस उपन्यास को दो भागों में लेखक ने लिखा है, एक है वतन और देश और दूसरा है देश का भविष्य। इस तरह दो भागों में लिखा हुआ है। आज के इस वीडियो में हम सिर्फ वतन और देश एक भाग पर बात करने वाले हैं। काफ़ी वीडियो लंबा हो सकता है क्योंकि उपन्यास ही काफ़ी बड़ा है और संपूर्ण उपन्यास की जानकारी, संपूर्ण कथा आज हम इस वीडियो में देखेंगे। ठीक है, तो चलिए पहले हम पात्रों का परिचय देख लेते हैं, इसके बाद में हम उपन्यास की कथावस्तु की ओर मुड़ेंगे। पात्र है जयदेवपुरी, उपन्यास का ये नायक है। तारा उपन्यास की जयदेवपुरी की बहन भी है और उपन्यास की जिसको नायिका भी हम बोल सकते हैं। कनक जयदेव की प्रेयसी है, बाद में पत्नी भी। राम लुभाया तारा के पिताजी हैं। भाग्यवती तारा और जयदेव की माँ है। रामज्वाला राम लुभाया का बड़ा भाई। शीलो रामज्वाला की बेटी, तारा की जो चचेरी बहन है। सोमदेव तारा का जिसके साथ पहले विवाह होता है वो सोमदेव है, फिर वहाँ से वो निकल जाती है, कथा में हमने ये देखेंगे। असद तारा का पहले प्रियकर रहता है। डॉक्टर प्राणनाथ तारा को चाहने वाला एक अच्छा व्यक्तित्व लेकर उभरता है। श्यामा ईसाई स्त्री है। महेंद्र नैयर जो कनक का जो जीजाजी है, कांता का पति है। कांता जो कनक की बहन है। नब्बू तारा पर अत्याचार करने वाला एक मुस्लिम व्यक्ति है जो मौके का फ़ायदा उठाता है और एक स्त्री पर अत्याचार करता है। हाफिज एक मुसलमान व्यक्ति को तारा अपने घर लेकर घर लेकर जाता है और उसका धर्मांतरण करने में वह असफल होता है। उर्मिला, ताजो, ताई, रुक्को और प्रधानमंत्री रावत, ईसाक और सूजी, ऐसे बहुत सारे पात्र इसमें गौण पात्रों में आते हैं। बहुत सारे सहायक पात्र हैं, अनगिनत पात्रों के नाम हैं, लेकिन मैंने कुछ प्रमुख पात्रों के नाम यहाँ पर आपको बता दिए हैं। उपन्यास का विषय हम सब जानते हैं, कहीं तो सुना हुआ है, क्योंकि उपन्यास झूठा सच ये देश की विभाजन की जो त्रासदी है, विभाजन पर या बंटवारे को लेकर स्थिति को लेकर लिखा गया ये उपन्यास है। राजनीतिक जीवन का चित्रण हमें मिलता है, स्त्री जीवन की त्रासदी है, सांप्रदायिक दंगों हिंसा का वर्णन है। भारत आज़ाद होने के पूर्व और भारत आज़ाद होने के बाद की जो स्थिति है उसमें देश में किस तरह उतार चढ़ाव हुए और सामाजिक स्थिति परिस्थिति का जो विश्लेषण है लेखक ने बहुत ही बारीकी से किया है। हमें इस उपन्यास की कथा कहीं भी ऐसा नहीं लगता कि हमें बोरिंग हो रहा है, तो हमें ये कथा बहुत ही मनोरंजन करने वाली भी लगती है और सोचने लायक भी लगती है। कथा को हम बीच में नहीं छोड़ते क्योंकि कथा यहाँ जिज्ञासा भी उत्पन्न करती है। प्रेम का वास्तविक रूप हम भी यहाँ पढ़ते हैं। ठीक है, अब इस उपन्यास की जो कथा वस्तु है उसको हम देखेंगे।
जैसा कि मैंने कहा कि प्रस्तुत उपन्यास दो भागों में चित्रित है, पहला भाग वतन और देश और दूसरा भाग देश का भविष्य। अब हिंदुस्तान के बंटवारे की स्थिति को लेकर लिखा गया ये उपन्यास इतिहास बोल सकते हैं, क्योंकि ये बंटवारे की स्थिति को लेकर पूर्णतः जैसे खुलकर सामने आता है, जिसे पढ़कर हम तत्कालीन स्थिति और परिस्थिति को समझते हैं और महसूस भी करते हैं। वतन और देश, यह जो पहला भाग है, इसमें उपन्यास की शुरुआत राम लुभाया और बाबू राम जवाया जी के माँ की मृत्यु की घटना को लेकर होती है, क्योंकि ये दोनों भाई हैं और उनकी माँ की मृत्यु हो जाती है, जहाँ लेखक ने स्त्रियों के विलाप का विस्तार से वर्णन किया है, साथ ही माँ की बुढ़ापे में हुई परेशानियों का वर्णन किया है, बहू का रवैया आदि के ये सर्वसामान्य बातें हमें हर परिवार में लगती है। जैसे बूढ़ी माँ को सर्दी के जाड़े में निमोनिया हो जाता है और उसी से उसकी मृत्यु हो जाती है। मास्टर राम लुभाया आर्य समाज से प्रभावित है, डीएवी कॉलेज में अध्यापक थे और विचार से वे सुधारवादी हमें दिखाई देते हैं, जो भोला पांडे की गली में एक किराए के ऊपरी मकान या मंजिल में रहते थे। मास्टर जी की लड़की तारा और रामज्वाला की लड़की शिलो बहुत अच्छी बहन है और एक अच्छी दोस्त भी है। शिलो की छः महीने पूर्व ही सगाई हुई थी। अपने दादी के मरने के बाद दोनों नातियों को समान न्याय मिलना चाहिए, लेकिन शिलो की सगाई हुई, इस कारण उसको दो रुपए दिए जाते हैं, लेकिन तारा को नहीं। तारा का भाई जयदेव कॉलेज में पढ़ता है। यहाँ शीलो का स्वभाव थोड़ा चंचल दिखाई देता है, जो जवान है और जो अपने प्रेम और पुरुष स्त्री संबंधों को लेकर इस उपन्यास में खुलकर बोलती है। लेकिन तारा ऐसी लड़की नहीं है। तारा बहुत शर्मीली लड़की है। शीलो रतन से प्रेम करती है। तारा को ये बात बहुत बाद में पता चलती है, क्योंकि तारा अपनी पढ़ाई तक ही उसका चरित्र जैसे सीमित है, क्योंकि और बातें उसको सुनना या समझना, उसमें अपना समय गंवाना उसको अच्छा नहीं लगता है। जब एक दिन वह दोनों को छत पर देखती है, किसको? शीलो और रतन को, तो तारा की माँ भाग्यवंती को लगता था कि तारा की भी शादी होनी चाहिए। तो तारा को ये बात अच्छी नहीं लगती कि उसकी शादी की बात कर रहे हैं। एक तरफ तो शीलो की सगाई हुई है, फिर भी वो किसी के साथ प्रेम करती है, क्योंकि तारा और शीलो से बड़ी थी। अपनी गरीबी के चलते भाग्यवंती अपने जेठान के घर जाकर उसको मदद करती रहती है। दोनों भाइयों में रहन सहन में बहुत अंतर है। मास्टर राम लुभाया के चेहरे पर हमेशा थकान, न सिर पर भूरी टोपी, शरीर पर बंद गले का एक कोट हमेशा रहता है। जेठानी ने अपने पति से कहकर तारा का विवाह सोमराज के साथ करवाने के बारे में बात की। देवर देवरानी से ये बातें हुई और तारा ने तब 1943 में मैट्रिक की परीक्षा फर्स्ट क्लास में पास की थी। भाई के आग्रह पर घर वालों ने तारा को बीए पढ़ने के लिए अनुमति दी। जयदेव गुप्ता आंदोलन करने के कारण जेल चला जाता है। उसी समय तारा की सगाई सोमराज के साथ कर दी जाती है। तारा को अभी शादी नहीं करनी है, लेकिन उसके परिवार के सामने उसका कुछ भी नहीं चलता, वह और पढ़ना चाहती है। तारा की बहुत अच्छी दोस्तों में सुरेंद्र, स्नेह, गुरटू का नाम आता है। तारा अपने विवाह न करने की बात बहुत बार माता-पिता को बोलती है, लेकिन उसकी बातों की ओर कोई ध्यान नहीं देता। यहाँ से तारा और जयदेव की कथा की शुरुआत होती है। तारा मतलब एक लड़की है और जयदेव उसका भाई है। यह बात हमें याद रखना है। जहाँ तारा के जीवन में गरीबी, शिक्षा के लिए संघर्ष, शादी की चिंता को लेकर विस्तार से लेखक ने लिखा हुआ है। तारा कॉलेज स्टूडेंट फेडरेशन और कम्युनिस्ट कहलाने वाले संगठन से प्रभावित होती है, जिस कारण एक असद नामक जो मुस्लिम लड़के से उसकी मुलाकात होती है। दोनों में आकर्षण और बाद में इस आकर्षण का प्रेम में भी रूपांतरण होता है और उनकी शादी तक ही बातें चली जाती है, शादी की कस्में भी खाते हैं। जहाँ एक तरफ देश में आज़ादी के पहले की हलचल है, देश में बंटवारे को लेकर परिस्थितियाँ निर्माण हो रही हैं, शहरों में जैसे धर्म और कौम के नाम पर दंगे फसाद, आंदोलन, हमले हो रहे हैं। तारा अपने सहेलियों के साथ मिलकर कुछ समाज कार्य करने का भी विचार करती है, सोचती है, जिसमें मिथ्या संस्कारों से उसे मुक्त होने का संतोष प्राप्त हो सकता है। जयदेव पूरी देश की स्वतंत्रता के लिए अपना बलिदान देने के लिए भी तैयार है। अपने घरों की या अपने घर की आर्थिक स्थिति वह जानता था, फिर भी अपना कार्य वह करता रहता है। उसे तो प्रोफेसर बनना था। छात्रकाल में ही उसने बहुत कुछ लेखन कार्य, मौलिक लेखन कार्य किया था और उसे प्रकाशित भी करवाया था। लिखता भी बहुत अच्छा था, लेकिन उनके भाग्य में कुछ और ही लिखा था। 1945 में वह जेल से रिहा हुआ। पौने दो वर्ष वह जेल में रहा। पौने दो वर्ष के बाद जब जेल से छूटा, उसके बाद घर आया तो घर की परिस्थिति बिल्कुल बदल चुकी थी। आर्थिक कठिनाई में घर की हालत खराब हो रही थी। पूरी के घर का संघर्ष और देश की स्वतंत्रता के लिए किया जाने वाला उसका संघर्ष, दोनों हम असह्य रूप में देखते हैं। जैसे असह्य हमें क्यों लगते हैं? क्योंकि ऐसा किसी के साथ होता है, यह भी हम पढ़ते हैं। अच्छा भोजन, अच्छे कपड़े मिलना जैसे दुष्कर हो जाता है। पूरी का जैसे दूसरा एक भाई है हरदेव, और तारा सहित दो बहनें भी थी। पड़ोसी स्त्रियों में तरकारी सब्जी को लेकर बातें होती है, क्योंकि महंगाई ज़्यादा है, अच्छी सब्जी भी नहीं खा सकते। सब लोग अपनी ज़िंदगी जैसे वैसे काट रहे हैं। जयदेव ने अपने पैरों पर खड़े होने का निर्णय तो लिया, उसने कॉलेज छोड़ दिया और उनके गली का नाम जैसे भोला भोला पांडे ये गली का नाम था, और भोला पांडे इस गली से निकलकर वो बाहर जाकर सोचने लगता है। जयदेव एवं तारा के पिताजी मास्टर जी स्कूल में पढ़ाने के अतिरिक्त ट्यूशन भी लेते थे। जयदेव के जेल में रहते ही तारा की सगाई सोमराज नाम के व्यक्ति के साथ की थी। तारा इस बात से बहुत उदास और हमेशा नाराज़ रहती है। जयदेव उस सोमराज शाहनी के बारे में थोड़ा बहुत पहले ही जानता था। सनातन धर्म कॉलेज में पढ़ने वाला जो बीए की परीक्षा नहीं दे पाया था। जयदेव ने अपनी बहन तारा को कॉलेज में आने पढ़ने के लिए मदद की, प्रेरित किया। जयदेव ने मास्टर जी से डॉक्टर प्राणनाथ की प्रशंसा सुन रखी थी और डॉक्टर प्राणनाथ मास्टर जी का आदर सम्मान करते थे, इसलिए प्राणनाथ हमेशा जयदेव की और तारा की मदद करने के लिए आगे आते थे। डॉक्टर प्राणनाथ अर्थशास्त्र में पीएचडी कर चुके थे, उनका उनके क्षेत्र में काफ़ी नाम था।
और आयु में जयदेव से कुछ छः सात साल से ही बड़े होंगे। जयदेव ने अपनी बहन बीए में एडमिशन लेने के लिए वो डॉक्टर प्राणनाथ के पास पैसे की मदद मांगने के लिए, यानी सौ रुपये मांगने के लिए वो जाते हैं। फिर क्या, तारा प्राणनाथ के घर उनके भतीजे और भतीजियों को पढ़ाने के लिए जाती रही है। जयदेव के लिए अपमान और मानसिक पीड़ा का कारण यह था कि वह अपने पैर पर खड़ा नहीं हो सकता था या नहीं हो पा रहा था। जब पिताजी बीमार रहते तो पिताजी की जगह जयदेव कभी-कभी ट्यूशन लेने जाता था। नारायण जी की बेटी को जयदेव पढ़ाने के लिए जाने लगा। उसका नाम उर्मिला था और उर्मिला का जो मन है पढ़ाई में कभी नहीं लगता था। वह जयदेव पुरी से एक तरफा प्रेम करने लगी थी। उर्मिला के माँ को ये सब पता चल रहा था। जयदेव ने उसे बहुत बार समझाया, लेकिन वह डरती नहीं है। एक दिन जब जबरन पुरी को अपनी ओर आकर्षित करती हुए पकड़ी गई, माँ ने उसे देख लिया, तब जयदेव ने उस घर में और उस उर्मिला को पढ़ाने से इनकार कर दिया और वहाँ पढ़ाना बंद किया। उसके लिए विवाह का मतलब केवल शारीरिक संबंध नहीं था। उर्मिला तो शारीरिक आकर्षण के अतिरिक्त कुछ और नहीं जानना चाहती थी। जयदेव की पैरोकार और निषाद साप्ताहिक अंकों के लिए कहानियाँ छपने लगी थी। जयदेव की काफ़ी प्रशंसा भी हुई थी, लेकिन बेरोजगारी के चलते वह बहुत ही परेशान था। घर की आर्थिक परिस्थिति से बहुत परेशान हमें वो दिखाई देता है। उसने अपने आमदनी बढ़ाने के लिए अनुवाद का काम भी हाथ में लिया था। अदायरा मुनवर यानी मुनवर प्रकाशन से एक उपन्यास उसने अनुवाद के लिए लाया। फिर एक मित्र के सुझाव से हिंद पब्लिकेशन के मालिक पंडित गिरिधारी लाल से मिलने जाता है। उनकी बेटी कनक कॉलेज की राजनीति में भाग लेने वाली प्रमुख छात्रा थी, जो खद्दर की साड़ी पहनकर सब लोगों की उस कारण उसकी पहचान थी। पर जयदेव ने कभी उनसे आमने सामने बात नहीं की थी। कनक जयदेव से प्रभावित थी। कनक के पिताजी ने कनक को पढ़ाने के लिए जयदेव पुरी को आमंत्रित किया था। जयदेव अपनी आर्थिक परेशानी को कुछ कम करने के लिए वह काम करने के लिए हाँ यानी उस काम को करने के लिए वो तैयार हो जाता है। उसने कभी कनक के घर में जाते समय अपनी आर्थिक कठिनाई नहीं दिखी, अपने गरीबी का भांडवल उसने कभी नहीं किया। वह जितना हो सके अच्छे कपड़े पहन कर जाता था। पंडित गिरिधारी लाल को तीन लड़कियां थीं। अब कांता, कनक और कंचन। कनक ये उनकी दूसरी बेटी थी और कांता का विवाह हो चुका था। तीनों भी मुक्त वातावरण में पली बड़ी थी। बढ़ते यौवन के चलते कनक भी जयदेव पुरी के आकर्षण में और बाद में प्रेम में पड़ जाती है। पुरी का नाम काफ़ी प्रचलित हो गया था। हर हर कोई कहानियाँ लिखने का अनुरोध उनको करता, लेकिन नौकरी की कोई बात नहीं करता था। कुछ दिन पैरोकार में उसने यानी पैरोकार पत्रिका में उन्होंने काम किया, लेकिन वहाँ भी उसे विशेष वेतन नहीं मिया मिला या उस विशेष उनकी योग्यता के अनुसार काम न मिलने के कारण उसने वह छोड़ दिया। कनक और पुरी दोनों भी हमेशा एक दूसरे को गुरु के नाते आदर सत्कार उन दूस, दूसरों का होता था। कनक और पुरी दोनों भी एक दूसरे से प्रेम करने लगे थे। घर के अलावा दोनों अब बाहर भी मिलने लगे थे। पुरी ने अपने पैरोकार में यह समाचार छापा था कि जो सोमनाथ साहनी के बारे में था, जिसके साथ तारा की सगाई हो चुकी थी, जिसने एक प्रोफेसर को थप्पड़ मारा था क्योंकि उस प्राध्यापक ने उसे नकल करते हुए पकड़ा था। और इस घटना की खबर इतनी फैल गई कि चारों तरफ ये खबर पत्र पत्रिकाओं में छपने लगी थी और उस पर आलेख जो यहाँ पर जयदेव पुरी ने लिखा हुआ था, इस समाचार ने चारों तरफ चर्चा इस तरह हुई कि पुरी के घर में भी यह बात पता चली। तारा यह बात सुनकर बहुत नाराज़ हुई। गली, स्कूल, शहर भर में इस बात की चर्चा होने लगी थी। जब सुरेंद्र की बहन के लड़के का नामकरण था, उस कार्यक्रम में तारा और असद एक बार मिलते हैं, उनकी मुलाकात हो जाती है। इसके पहले दोनों ने सिर्फ एक दूसरे के बारे में सुन रखा था या दूर से देखा हुआ था। दोनों की बहुत देर तक बातचीत होती है। अब लेखक ने लाहौर के निम्न मध्यम वर्ग की आर्थिक कठिनाइयों का वर्णन भी किया हुआ है। देश के लगभग शहरों में हो रहे दंगे फसादों का वर्णन या खबरों को हम इस उपन्यास में पढ़ते हैं। भोला पांडे की गली की औरतों ने अपनी आत्मरक्षा हेतु बैठक बुलाकर नियोजन भी किया था। अपने धर्म और संपत्ति की रक्षा हेतु लोग कुछ भी करने के लिए तैयार थे। पाकिस्तान बनने की खबरें आ रही थी। देश में तो उथल-पुथल हो रही थी। वैसे तारा के घर में बहुत कुछ हो रहा था। असद और तारा एक दूसरे से बहुत प्रेम करने लगे थे, एक दूसरे के प्रेम में डूब गए थे। उधर कनक और जयदेव का प्रेम भी चरम सीमा पर पहुंच गया था। बाहर मिलना जुलना भी हो रहा था। देश के बिगड़ते माहौल को लेकर जयदेव बहुत कुछ करना चाहता है, लेकिन घर की बिगड़ी हुई आर्थिक स्थिति के चलते वह पैसे कमाने पर जोर दे रहा था। जयदेव पुरी ने पैरोकार में हो रहे दंगों के खिलाफ लिखा था। कॉलेज में भी आंदोलन को लेकर बातें होने लगी थी। छात्र भी उसमें शामिल होने लगे थे। तारा की सहेलियों में जुबेदा, गुट्टू, सुरेंद्र आदि भी शामिल थी। शहर में कर्फ्यू लगने के कारण बाहर आना और जाना जैसे खतरे से खाली नहीं था। वैसे तारा और असद का मिलना भी कम होने लगा था, क्योंकि जयदेव और कनक का भी मिलना कम हुआ क्योंकि कर्फ्यू लगा था। सभी स्त्रियों को अपने बेटे और अपने पति की सुरक्षा की चिंता हो रही थी, क्योंकि काम के वजह से ये लोग ज़्यादातर बाहर रहते थे। पूरी गौस मोहम्मद से इतिहास की किताब जो अनुवाद के लिए लेकर आया था, उसका काम जल्दी जल्दी ख़त्म करके उसे देकर पैसे पाना चाहता था। एक मोहल्ले से दूसरे मोहल्ले में आग के गोले बनाकर फेंके जा रहे थे। लोग घबराकर घर में दुबके हुए थे। एक दिन जयदेव तारा के कहने पर उसे साथ लेकर कनक के घर की ओर चला जाता है, क्योंकि बहुत दिनों से कनक के साथ उसकी मुलाकात नहीं हो रही थी।
तब तारा असद को मिलने जाती है। जयदेव ने जब तारा और असद को एक रेस्टोरेंट के बाहर आते देखा तो जयदेव नाराज़ हो जाता है। तारा असद के साथ उसी समय भागने के लिए भी तैयार थी, लेकिन असद तारा को समझा देता है कि यह समय सही नहीं है। दोनों एक दूसरे से प्रेम करते हैं, लेकिन तारा की शादी तय होने के कारण उस पर बहुत बड़ी मुसीबत आ जाती है। अब भाई को सब कुछ पता चलता है, लेकिन भाई कुछ नहीं कर सकता, उल्टा तारा को ही समझाने लगता है। तारा कुछ सोचने और समझने की स्थिति में है नहीं। उसने पूरी से बात करते समय अपना सिर जोर से खाट पर मार दिया, जिस कारण उसका सिर है ना फूट जाता है। माँ ने क्या हुआ पूछने पर पूरी वह खाट के उठ रही थी, ऊपर जा रही थी, तो वो चक्कर आकर गिर पड़ी, ऐसा वह कहता है। अब यहाँ हम देखते हैं कि तारा का एक तरफ संघर्ष है, जयदेवपुरी का एक तरफ संघर्ष है, समाज का एक तरफ संघर्ष है, क्योंकि हर जगह शहर में कर्फ्यू लग गया है। इस तरह देश के बिगड़ते माहौल के साथ तारा और जयदेव के घर के माहौल का वर्णन लेखक ने बहुत बारीकी से किया है। कनक का उधर बुरा हाल था, वह जयदेव को बात किए बिना नहीं रह सकती थी। पिताजी ने बाहर जाने से मना किया था। जयदेव के सभी पत्रों पिताजी ही पढ़ते थे और कनक के पत्र जयदेव तक पहुंचने नहीं दिए जा रहे थे। दंगे फसाद के वजह से जयदेव जेल जाता है तो कनक न बिना बताए घर से निकलकर जयदेव को मिलने जेल जाती है। कनक के पिताजी नाराज भी होते हैं। कनक के जीजाजी ने फिर कनक और जयदेव के रिश्ते को लेकर कनक के सामने एक शर्त रखी थी, तीन महीने का समय हमें दो ताकि हम जयदेव को पूरी तरह समझ सकें। कनक के लिए ये समय बहुत जैसे भारी लग रहा था और वह बहुत समय था, फिर भी वह इस बात को, इस शर्त को मान जाती है। दूसरी तरफ हिंदुस्तान के बंटवारे की तारीख तय हो गई थी। तारा के विवाह की बात भी तय होती है। पूरी अपने मन को वश में रखते हुए इतिहास की किताब का काम पूरा करते हुए शाम के पाँच बजे के करीब गौस मोहम्मद के घर जाने के लिए निकलता है। रास्ते में उसे मसूद मिल जाता है, मसूद नामक एक व्यक्ति मिल जाता है जो बताता है कि गौस मोहम्मद की हत्या कर दी है। यह सुनकर जयदेव पुरी को जैसे चक्कर आने लगता है, क्योंकि उसको लगता है कि मेरा ये काम, सारा काम तो पानी में मिल गया, क्योंकि उसके तीन महीने की मेहनत जैसे बेकार हो गई थी। जो साढ़े पाँच सौ रुपये उसे मिलने वाले थे अब नहीं मिलेंगे। उसके बाद जयदेव पुरी ने अलग-अलग जगह पर उस किताब के बारे में बात की। कुछ पत्रिकाओं में जयदेव पुरी की कहानियाँ भी मांगी गई। लाहौर को पाकिस्तान में दिए जाने से हिंदुओं में नगर छोड़ने की बातें जैसे शहर में फैल गई थी। तारा के विवाह की तैयारियां घर पे चलने लगी थी। कनक नैनीताल अपने जीजा और बहन के साथ गई थी, जहां से पत्र लिखकर अपने हाल के बारे में, यानी अपने संपूर्ण हाल के बारे में उसने पूरी को लिखा हुआ था। तत्कालीन स्थिति ऐसी थी कि पूर्व से मुस्लिम और पश्चिम से हिंदू परिवार शरण के लिए लाहौर में आ रहे थे। पूरी के घर मास्टर प्राणनाथ तारा की शादी की बात सुनकर उनकी मदद के लिए आ जाते हैं। डॉक्टर साहब बड़े विनम्रता से पूरी के घर का आदर सत्कार स्वीकार करते हैं और तारा को आशीर्वाद देकर वहाँ से चले गए हैं। शादियों में होने वाली रस्में रिवाज धूमधाम से कर भी नहीं सकते थे क्योंकि कर्फ्यू लग गया था शहर में और इस कारण स्त्रियाँ धीमे स्वर में शादी की गीत गाती हैं। तारा की शादी कम लोगों की उपस्थिति में करवा दी जाती है। तारा की विदाई हुई उसी रात बन्नी हाथे की गली में कुछ घरों में आग लग जाती है, जिसमें तारा और सोमराज की बुआ का कोई पता नहीं चलता है। इधर तारा के घर वालों को गलत खबर दी जाती है कि तारा अब इस दुनिया में नहीं रही। दूसरी तरफ सोमराज के घर में इस दिन, जिस दिन तारा का विवाह हुआ और जिस दिन एक दुल्हन का गृह प्रवेश था, उस दिन तारा के साथ उसके घर वालों का, किसके, सोमराज के घर वालों का या परिवार वालों का अच्छा व्यवहार न होना, और सोमराज तो अपनी हद ही पार कर देता है, उसको पहले ही रात में बहुत पीटता है, मारता है, गाली गलौज करता है और बदले की भावना रखता है। और उसी रात उस गली में मुसलमान आक्रमण कर देते हैं। आक्रमण मतलब दंगे फसाद होते हैं, आग के गोले फेंके जाते हैं, जिस कारण सोमराज के घर को आग लगती है और उस आग का फ़ायदा उठाकर वहाँ से जो है तारा भाग जाती है। एक मुस्लिम परिवार से उतरकर वो निकलती है, लेकिन कोई भी उसे वहाँ पर पनाह देने के लिए तैयार नहीं है, क्योंकि एक हिंदू लड़की को, हिंदी स्त्री को पनाह देने का काम था कि समाज के साथ दुश्मनी मोल लेना। और इस दंगे फसाद का मौका पाकर वो जब सड़क से भाग रही थी तो एक व्यक्ति उसको उठाकर घर लेकर जाता है। उस व्यक्ति का नाम नब्बू है। अब रात को, अंधेरी रात को एक स्त्री उस समय सुरक्षित नहीं थी। उसी का फ़ायदा ये हुआ कि तारा को एक नब्बू नामक मुसलमान ज़बरदस्ती उठा कर ले जाता है। उसके बाद उसका बलात्कार होता है, उसके साथ अत्याचार किया जाता है। उसकी बीबी उसको बहुत कोसती भी है, लेकिन वह किसी की नहीं सुनता। तारा की वैसे हालत बहुत ख़राब हो गई थी, वह मरने के लिए भी तैयार हो गई थी। उस पर रहम खाकर नब्बू की स्त्री ने उसको फर्श से उठाकर पानी पिलाया और नब्बू के बारे में आजू बाजू के सभी स्त्रियों को, यानी पड़ोसी स्त्रियों को बता दिया। जब स्त्रियां आकर तारा को देखती है तो तारा की हालत देखकर सब स्त्रियां परेशान हो जाती है, नब्बू को कोसने लगती है। सब स्त्रियां नब्बू के घर वापस आने का इंतज़ार करने लगी। जब नब्बू घर आया तो सारा मोहल्ला एक हुआ था और नब्बू के अनुसार तारा हिंदू है और वो भाग रही थी, उसने जो किया कुछ भी गलत नहीं किया, ऐसा नब्बू को लग रहा था, क्योंकि हिंदू स्त्रियों के साथ ऐसा ही होना चाहिए, ऐसा नब्बू का विचार था। पड़ोसी स्त्री ने जब हफीज़ के आने की बात नब्बू को बता दी तो तारा के शरीर से उतारे हुए गहने या सोना लेकर वह घर से भाग जाता है। तारा को लेने हाफिज़ इनायत अली नामक मुसलमानों का एक व्यक्ति है, तो वह आता है। वह विश्वासी व्यक्ति था। तारा कहीं जाना नहीं चाहती थी, वह मृत्यु पाना चाहती है। उसे लगता है कि मुझे कहीं और मत भेजिए, चाहे तो मुझे मार डालिए। तारा को समझा कर वह अपने घर लेकर जाता है। तारा अब एक मुसलमान के घर में रहने लगती है, जहाँ उसे बहुत प्यार तो मिलता है, लेकिन धीरे धीरे उस परिवार से तारा को जैसे धर्म परिवर्तन करने के बारे में दबाव डाला जाता है। तारा को वह घर कैद लगने लगता है। वहाँ से कहाँ जा सके इसके बारे में कुछ पता नहीं था। जब तारा के अपने गली भोला पांडे की गली के बारे में पता किया गया तो पता चला कि तारा का परिवार वह अन्य वहाँ के हिंदू अपने अपने घर खाली करके कहीं और चले गए हैं। हाफिज़ अली का बेटा अमजद फौज में काम करता था। वह बहुत दिनों के बाद जब घर आता है तो तारा को अपने घर में देखकर वह जैसे गुस्सा हो जाता है, वो उसके विरोध में जाता है। उसके अनुसार इसने धर्म परिवर्तन करना चाहिए, नहीं तो उसे कैंपों में छोड़कर आते हैं। हाफिज़ अली की आखिरी कोशिश भी नाकामयाब होती है और तारा को बहुत खुशी होती है कि वो धर्म परिवर्तन नहीं करती और उसको कैंप में भेजा जा रहा है। उसको अब उस घर से आज़ादी मिलने वाली है। उधर जयदेवपुरी कनक के बुलाने पर नैनीताल चला जाता है, जहां उसके नौकरी की बात कनक के पत्र में लिखी थी। अपने परिवार को छोड़कर जाते समय जयदेव के मन में यह नहीं आया था कि स्थिति इतनी बदल जाएगी कि परिवार वालों को अपना घर छोड़कर भागना पड़ेगा। लेखक ने यहाँ कनक के माध्यम से जयदेव के प्रति उसका जो प्रेम है, जो हर हर हद तक बहुत ही ज़्यादा है, क्योंकि वह जयदेवपुरी के लिए कुछ भी करने के लिए तैयार है। जो अपने परिवार के विरोध में जाकर जयदेव की रहने की योजना या व्यवस्था एक होटल में करती है, जहाँ जयदेव कुछ दिन रहता है। जिस दिन भारत आज़ाद हुआ था उस दिन के जश्न में जयदेव, कनक और कनक का जो परिवार है एक साथ में थे। लेकिन उसके एक दिन पहले देश के माहौल का वर्णन लेखक ने बहुत ही बड़े बारीकी से किया हुआ है। लोग अपने अपने दुकान को सजा रहे थे, तिरंगे के रंग हर तरफ जैसे पताके रूप में फहराए जा रहे थे। पूरी लखनऊ जाकर अपनी नौकरी की बात मिसेस पंत से करता है, लेकिन वहाँ श्री अवस्थी जी से उसकी मुलाकात नहीं होती। मिसेस पंत के ठुकराने के बावजूद पूरी उत्तर प्रदेश विधानसभा श्री अवस्थी जी के ऑफिस में जाता है, लेकिन वहाँ उसको मिलने दिया नहीं जाता। कनक ने जिस अवस्थी जी की बात की थी वहाँ वैसा कुछ पूरी को अनुभव नहीं होता। पूरी हार मानकर नैनीताल वापस आता है। उस रात न्यू क्लब बड़े भोज की पार्टी रखी थी। लाहौर में बहुत बड़ा माहौल बिगड़ गया था। नैयर जो कांता के पति है या कनक के जो जीजाजी है, उनकी दो दुकानें लोगों ने अपने कब्जे में कर ली थी। इधर नैयर और उसके घर वालों की ये बात सुनकर बहुत हालत ख़राब हो गई थी, क्योंकि कमाने का वही एक ज़रिया था। पूरी को अपने घर की चिंता सताने लगी थी। वह कनक से मिलकर अपने घर, अपने गांव के लिए लौटने के लिए निकलता है। पर देश में हो रहे दंगे के कारण बस की हालत, लोगों के कत्ल, गंदगी, लाशों का सड़ना, खून खराबा आदि का वर्णन हमें मिलता है। जहां बस में बैठने के लिए जगह ही नहीं मिलती, जैसे वैसे बस वो पकड़ता है, चलने लगता है। बस में इतने यात्री भर चुके हैं तो बस चलती भी नहीं है क्योंकि वो बहुत मुश्किल से चलने लगती है, जहाँ बहुत बुरी हालत में पूरी को इधर उधर घूमना पड़ता है। लोग एक के ऊपर एक चढ़कर बसों में प्रवास कर रहे हैं, सब लोग डरे हुए हैं, चारों तरफ दहशत है। पूरी की हालत जैसे एक भूखे के समान हो जाती है। उसको पता लगता है कि उसके परिवार वाले घर छोड़कर कैंपों में चले गए हैं, उनको ज़बरदस्ती घरों से बाहर निकाल दिया है। पूरी अपने घर वालों को ढूंढने के लिए इधर उधर घूम रहा है, जहाँ कभी स्टेशन की गंदगी में उसको सोना पड़ता है तो कभी अन्न बांटने वालों में खड़े होकर खाना पड़ता है। जवान सुंदर स्त्रियों के फटे पुराने कपड़े, उनका जो नंगा बदन देखकर पूरी को बहुत बुरा लगता है और अपनी बहन तारा की याद आती है, अपने परिवार की याद आने लगती है और उनकी बाज़ारों में बोलियाँ भी स्त्रियों की लग रही है। अपने साथ लेकर आए सामान बेचकर लोग गुजारा कर रहे थे। यहाँ हम स्थलांतरित जो लोग थे, यहाँ से वहाँ जा रहे थे, ऐसे लोगों की जो स्थिति थी तत्कालीन समय में, उस स्थिति को, उस परिस्थिति को हम पढ़ते हैं। भारत पाकिस्तान तो बन गया था, लेकिन तत्कालीन समय के लोगों की समाज की व्यवस्था बहुत खराब बन गई थी। उस आग में न जाने कितने घर जल गए थे, कितने लोग मर गए थे, कितने लाशें सड़ गई थी, किस कितनी लाशों से गंदगी आ रही थी, कितनी लाशों पर मक्खियाँ भिन भिना रही थी, तो कितने लोग अपना सब कुछ उस आग में स्वाहा करके इधर से उधर निकल रहे थे और कहाँ मंजिल है, कहाँ रहना है, कहाँ रुकना है, कहाँ कहाँ जाकर ठहरना है, क्या खाना है, क्या पहनना है, इसके बारे में कुछ भी नहीं पता था। पूरी अपने परिवार को ढूंढने के लिए फिरोजपुर के शरणार्थियों के कैंपों में गया, जहां उसकी मुलाकात उसके गली के एक काली नामक व्यक्ति से हो जाती है, जिसे पता चलता है कि तुम्हारे घर वाले एक तो अमृतसर गए होंगे, नहीं तो यहाँ आ जाएंगे, इधर आएंगे तो मैं उनका ध्यान रखूँगा और तुम उधर जाकर अमृतसर में जाकर अपने परिवार को ढूंढो। पूरी अमृतसर के लिए निकल जाता है। बस स्टैंड या बस स्टेशन पर वो जा नहीं सकता क्योंकि भीड़ बहुत ज़्यादा है। पैदल निकलने लगता है, इस बस स्टैंड से उस बस स्टैंड तक वो निकलता रहता है। उस समय इधर उधर जाने के लिए व्यक्ति को बहुत कुछ संघर्ष करना पड़ता था, झेलना पड़ता था। पूरी थोड़ी दूरी पर गया था जहाँ एक कॉलेज की इमारत में कुछ शरणार्थी रुके हुए थे। वहाँ पूरी के पहचान का बाधवामल नारंग मिल जाता है जो अपने परिवार सहित वहाँ रुका हुआ है। पूरी ने उनको अभी अपने पिता एवं परिवार के बारे में पूछा, लेकिन जब नारायण जी के मुंह से गली, वहाँ के लोगों के जाने की बातें, वहाँ की घटना की बातें, वहाँ के माहौल की, वहाँ के अन्याय और अत्याचार की बातें सुनी तो पूरी को बहुत बुरा लगा। इसलिए उसने नारायण जी के पास कुछ समय के लिए रुककर नहाया, दाढ़ी बनाई, क्योंकि वो समझ में नहीं आ रहा था कि वो हिंदू है या मुस्लिम है। जो रात के समय वो सो रहा था, एक व्यक्ति ने आकर उसके गले पर छुरा रखकर उसकी घड़ी उतारी। उसके जेब में जो तेईस रुपये छः आने और पाँच पैसे थे उसको निकाल कर ले जा रहा था। पुरी ने उसके कहा कि मैं तो आपका हिंदू भाई हूँ, तो आप मुझे ही क्यों लूट रहे हो? तो एक दूसरा भाई हिंदू कहता है कि मैं लाचार हूँ, क्योंकि मजबूर हूँ, क्योंकि मेरे बच्चों का पेट पालना है तो मुझे कुछ न कुछ तो करना ही पड़ेगा। और जीवित रहने के लिए अपने लोगों को ही लोग लूट रहे थे। अखबारों में ये खबरें आ रही थी कि हिंदू स्त्रियों को नंगा करके उनका जुलूस निकालने की बातें हो रही थी। घटनाओं का वर्णन या उसको पढ़कर पुरी को बहुत बुरा लगता है। आप पुरी के पास कुछ खाने के लिए भी नहीं है। भूख और सिर दर्द के कारण उसकी हालत बहुत ख़राब हो गई है। उधर तारा हाफिज़ अली के घर से आज़ाद होकर उसे कैंपों में छोड़ने के लिए बोलकर एक गाड़ी एक पुलिस के साथ उस वो वह जा रही थी। रावी नदी के पुल को पार करते समय तारा को आशंका होने लगती है और वो हिम्मत करके उसे टोकती है, मुझे तो डीएवी कॉलेज के कैंप में जाना है, इधर तो रावी का रास्ता है। फिर उन लोगों की नीयत तारा ने भाप ली। तारा वहाँ से छूटने का असफल प्रयास करती है, लेकिन तारा का मुंह बंद किया जाता है। जब उसकी आंखें खुली तो एक बड़े से आंगन के कमरे में वह पड़ी थी, जहाँ उसके जैसी दूसरी भी छः सात स्त्रियाँ थी। उनको कैद करके रखा था। वहाँ स्त्रियाँ आपस में लड़ रही थी। कुछ स्त्रियों के बदन पर कपड़े नहीं थे। उनकी बातचीत तारा ने जब सुनी बेहोशी से बाहर आने के बाद, तो वो स्त्रियाँ उसके कपड़े उतारने के बारे में सोच रही थी और ख़ुद पहनने के बारे में बात कर रही थी। वहाँ बंती नामक स्त्री तारा को सब समझा देती है। वह एक कैद से छुटकर दूसरी कैद में आकर फंस गई थी, जहाँ पर रोज़ खाना भी नहीं मिलता था। स्त्रियों को बाहर क्या चल रहा है इसके बारे में पता भी नहीं था। एक बूढ़ी स्त्री आकर उनको रोटियां देकर जाती, जिसमें से बहुत कम रोटी उनके हिस्से में आती। इस वजह से आधे पेट ही रहकर इनको गुजारा करना पड़ता। बहुत बार तो स्त्रियों में रोटी को लेकर झगड़े हो रहे थे। वहाँ पर रहने वाली हर एक स्त्री अपनी अपनी दुख भरी कहानी लेकर आई थी। कोई भगवान को कोस रही थी, कोई भगवान का नाम रक्षा के लिए ले रही थी। अब इस बारे में वो प्रार्थना भी कर रही थी। वहाँ तारा के साथ जो स्त्रियाँ थी वह अपनी अपनी कहानियाँ और यहाँ पहुँचने तक की सभी घटनाओं को बताने लगती है। वह बूढ़ी स्त्री जानबूझकर कम रोटियाँ लाती थी और अगली बार ज़्यादा लाऊंगी कहकर निकल जाती थी। तारा के बाद भी वहाँ दूसरी एक स्त्री भी आती है जो घायल है, उसके साथ भी कुछ गलत हुआ है। दो दिन के बाद गफूर अपने साथ दो लोगों को लेकर स्त्रियों का जो व्यवसाय करने के लिए आता है। उन लोगों ने सब स्त्रियों को बारी बारी से देख लिया, लेकिन कोई भी स्त्री उनको पसंद नहीं आई। तारा को अपना आत्मसम्मान और व्यक्तित्व समाप्त होता नजर आ रहा था। उसके दो दिन बाद सुबह की किवाड़ जब खुलती है तो खुलने के बाद इनको घबराहट होती है कि इतने जल्दी तो बूढ़ी जो स्त्री है खाना लेकर नहीं आती, जिसके साथ पैरों की आवाज़ भी आ रही थी। सभी स्त्रियां डर गई। जब हम तुम्हारी मदद के लिए आए हैं ऐसी आवाज़ सुनी जाती है तो तारा अंदर से झाँक कर बाहर दिखती है तो उसको भय नहीं लगता।
और उसने अपनी मदद के लिए आए लोगों में से एक स्त्री को अंदर बुलाया। उस स्त्री ने फिर कपड़े की गठरी लाकर इन लोगों को दी। सभी ने अपने कपड़े पहने और एक एक करके वो बाहर आने लगी। उस मदद करने वाले लोगों में असद भी था। तारा को वह देखकर आश्चर्यचकित हो जाता है कि तारा इस हालत में यहाँ कैसे पहुँची। तारा स्वयं शून्य में विलीन हो गई थी। असद ने तारा को मदद के लिए पहुँचने की सारी जो घटना है बता दी। उसको नहीं लगा था कि तारा की इस तरह फिर भेंट हो जाएगी, क्योंकि उसने सुन रखा था कि पुरी के मिलने के बाद या बनी हाथी की गली में आग लगने की घटना, तारा की मृत्यु की घटना, ये भी उसने सुन रखी थी। तारा के साथ कुल मिलाकर सात स्त्रियाँ थी, जिसमें एक लखी बहुत बुरी अवस्था में थी। उसने अपना दम तोड़ दिया था। असद तारा को स्वयं निर्णय लेने के बारे में कहकर कल आता हूँ या पाँच बजे आता हूँ कहकर वो निकल जाता है। तारा एवं अन्य स्त्रियों को डीएवी कॉलेज छोड़ दिया जाता है। श्रीमती कौशल्या देवी सभी स्त्रियों को नाम धाम लिखवाने के लिए कहती है। तारा को पूछने पर वो कुछ भी उत्तर नहीं देती। कहाँ जाना है, कौन किसके घर से आई हो, कौन है माता पिता, किसी के बारे में वो बोल नहीं सकती। उस देवी के पास उतना समय नहीं था कि वह एक स्त्री के बातचीत में इतना समय गवाए। तारा के मन में तरह तरह के बातें आ रही थी, वो तूफान उठ रहा था। माँ बाप के लिए वह जलकर मर गई थी, ससुराल से भाग गई थी। असद के साथ जाना अर्थात मुसलमान के साथ जाना, अब उसका अनुभव मुसलमानों के साथ बहुत बुरा था। असद कितना भी अच्छा हो, लेकिन अब माहौल वह नहीं रहा था। कौशल्या देवी ने जब गाड़ी मिलने की बात की तो सभी स्त्रियां जाने के लिए तैयार हो गई। तारा विचारों में डूबी हुई थी। कौशल्या देवी का काम इन स्त्रियों को पाकिस्तान से निकालकर हिंदुस्तान में पहुंचाना था। तारा कुछ सोचना चाहती थी, लेकिन तारा को कौशल्या देवी बाह पकड़कर गाड़ी की ओर ले जाती है। जिस गाड़ी में इन स्त्रियों को बिठाया जाता है उसमें कुछ लोग इनकी रक्षा के लिए भी तैनात थे, जो स्त्रियों की सुरक्षा के लिए आए हुए थे। तारा संपूर्ण रास्ते भर सोचती जा रही थी, मेरा जीवन सिर्फ दर दर की ठोकरें खाने के लिए ही है क्या? वह मरती क्यों नहीं है, ऐसा वो स्वयं सोच रही है। बाहर सड़ी हुई लाशों की दुर्गंध आ रही है, वातावरण बहुत खराब हो गया है। बहुत सारे लोग अपने सिरों पर बहुत सारा सामान आजीविका चलाने के लिए चूल्हा या जो कुछ सामान उनके पास है गठरिया लेकर जा रहे हैं। तारा आंख मूंदे हुए अपने जीवन के बारे में सोच रही है। अब अपने माता पिता को कैसे ढूंढे, किसके घर जाए, कहाँ जाए। हिंदुस्तान की सीमा पर चेकिंग हो रहा था। फिर एक जहाँ कैंप के लिए जगह बनाई थी वहाँ गाड़ी रुक जाती है। फिर कौशल्या देवी सभी स्त्रियों को कहती है कि भगवान का शुक्र मनाओ, हम सब लोग पहुँच गए। और कहते कि तुम्हारा वतन तो छूट गया पर तुम अपने लोगों में आ गई या अपने लोगों में पहुंच गई। वतन और देश, तारा के मस्तिष्क में यह शब्द गूंजने लगता है। यहाँ उपन्यास का प्रथम भाग वतन और देश समाप्त हो जाता है। तारा, जयदेव, शीलो, नैयर, महेंद्र नैयर है, डॉक्टर प्राणनाथ है, कनक, इन सभी मुख्य पात्रों की कथा अगर इनके साथ अब बाद में क्या हुआ, भारत तो स्वतंत्र हो गया, भारत को तो आज़ादी मिल गई, बंटवारे की स्थिति को लेकर दुर्घटनाएं हुई, लोग कैंपों में भरे पड़े हुए। अब इनके साथ आगे क्या हुआ, इस कथा को या इस कथानक को, इस कथावस्तु को सुनने के लिए हमें इस उपन्यास का दूसरा भाग देश का भविष्य ये पढ़ना पड़ेगा। ठीक है, तो ये प्रथम भाग यहाँ पर समाप्त हो जाता है। आप लोगों को ये संपूर्ण वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और यहाँ तक आपने संपूर्ण वीडियो देखा है तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर और कीजिएगा ताकि मुझे और जो मोटिवेशन मिलता रहे। और हम यहाँ पर रुकते हैं, जल्द मिलेंगे एक नए वीडियो में एक नए विषय के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।